के रूप में मनाने का किया आह्वान। भाजपा संसदीय दल को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा, हर विधानसभा क्षेत्र के 75 गाँवों में दो कार्यकर्ताएँ बिताएँ 75 घंटे, अगले 100 वर्षों का बने रोड मैप। कर्नाटक में नए मुख्यमंत्री का चुनाव करने के लिए आज शाम होगी बेंगलुरु में भाजपा विधायक दल की बैठक। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और जी किशन रेड्डी होंगे पार्टी पर्यवेक्षक। मानसून सत्र के छठे दिन विपक्ष के हंगामे के कारण राज्यसभा और लोकसभा की कार्रवाई दोपहर दो बजे तक के लिए स्थगित। लोकसभा में दिवाला और शोधन क्षमता संहिता संशोधन विधेयक पर होनी थी चर्चा। महाराष्ट्र में बाढ़ और भूस्खलन की वजह से एक सौ बानवे की मौत। रत्नागिरी, सतारा, ठाणे, सिंधुदुर्ग, कोल्हापुर और पुणे के बाढ़ प्रभावित इलाकों में 25 लोग लापता। तीन लाख पचहत्तर हजार से ज्यादा लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाया गया। भूस्खलन प्रभावित तालिये गाँव में बचाव अभियान समाप्त, 31 अभी भी लापता। चार महीनों पहले बार दैनिक कोरोना मामले तीस हजार से नीचे, रिकवरी रेट बढ़कर संतानवे दशमलव तीन नौ प्रतिशत, अब तक चौवालीस करोड़ से ज्यादा लोगों को लगी वैक्सीन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज से दो दिनों के ताजिकिस्तान दौरे के लिए होंगे रवाना। दुशांबे में एससीओ देशों के रक्षा मंत्रियों के सम्मेलन में लेंगे भाग। ओडिशा का पुरी बना देश का पहला शहर जहाँ उच्च गुणवत्ता का पीने योग्य पानी नलों से होगा उपलब्ध। प्लास्टिक मुक्त बनाने की दिशा में होगा अहम कदम। टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों के हॉकी मुकाबले में भारत ने स्पेन को तीन शून्य से हराया। भारतीय मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन ने वेल्टरवेट वर्ग में जर्मनी की मुक्केबाज को हराकर क्वार्टर फाइनल में किया प्रवेश। और सबसे पहले बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं। भाजपा संसदीय दल की बैठक संसद भवन में हुई। बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित कई नेता मौजूद रहे। पीएम मोदी ने कहा है कि बीजेपी सांसदों को जनता में देश के लिए जीने का भाव की भावना प्रगाढ़ हो, इस दिशा में काम करना चाहिए। बीजेपी संसदीय दल की बैठक में पीएम मोदी ने सांसदों से कहा कि देश की जनता ने आशीर्वाद दिया है। पीएम मोदी ने कहा कि आगामी 25 साल के लिए देश के विकास का एक्शन प्लान के लिए जनता के विचार जानने के लिए हर विधानसभा क्षेत्र में दो-दो कार्यकर्ताओं की जोड़ी बने।
सबसे बड़ा विषय आज आया, वो हमारे प्रधानमंत्री जी के उद्बोधन के माध्यम से हमें प्राप्त हुआ। वो था आज़ादी के पिचहत्तर साल, जिसको हम आज़ादी का अमृत महोत्सव कहते हैं। प्रधानमंत्री जी ने ये कहा कि इस अवसर पर जनता ने हमें आशीर्वाद दिया है। सभी सांसदों को संबोधित करते हुए कहा कि जनता ने हमें आशीर्वाद दिया है। जन जन के दिल में और दिमाग में ये भाव उत्पन्न करने का अवसर है कि मैं देश के लिए कुछ करूँ, मैं देश के लिए कुछ अच्छा सोचूं और कर्तव्य भाव से देश की सेवा करूँ, ये अवसर हमारे सामने उपस्थित हुआ है।
बैठक में पीएम मोदी ने डिजिटल लिटरेसी को लेकर लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक करने का भी निर्देश दिया। बीजेपी संसदीय दल की बैठक में मौजूदा सत्र के दौरान अभी तक हुए कामकाज को लेकर संसदीय कार्य मंत्री की तरफ़ से जानकारी भी दी गई। पीएम ने सांसदों से आज़ादी के 75 साल के अवसर पर अलग अलग कार्यक्रमों में शामिल होकर जन जन के मन में देश के लिए कुछ करने का भाव पैदा करने का काम करने की बात की।
सभी सांसदों को ये मार्गदर्शन दिया गया और कहा गया कि ये कार्यक्रम केवल सरकार ही करे, ऐसा नहीं है। सरकार तो अपने कार्यक्रम करेगी संस्कृति मंत्रालय के माध्यम से, संस्कृति मंत्रालय उसका नोडल मंत्रालय है, लेकिन देश की जनता भी जुड़े, हमारे सभी सांसद जुड़े। इसके लिए उन्होंने एक सेंट्रल आइडिया दिया। उन्होंने कहा दो में जब देश की आज़ादी के 100 साल पूरे होंगे, जब देश कहाँ पहुँच सकता है, जो हमारे बेस्ट बेंचमार्क है, उसको हम कैसे अचीव कर सकते हैं, उसके बारे में जो भी आइडिया जनता से आए उसको हमें कलेक्ट करना है।
और अधिक जानकारी के लिए चलते अपने संवाददाता शैलेंद्र मिश्र के पास। शैलेंद्र, संसदीय दल की बैठक में प्रधानमंत्री ने 75 साल आज़ादी के लिए एक तरह से जो काम तय किए गए हैं, उनमें मुख्य रूप से एक तो डिजिटल होते भारत में एक बड़ी ज़िम्मेदारी सांसदों को सौंपी गई है, साथ ही साथ देश में एक दूसरे के लिए जन जन के लिए काम करने की इस भावना को बढ़ाने के लिए सांसदों को एक ज़िम्मेदारी दी गई है और वो भी प्रधानमंत्री द्वारा। ऐसे में क्या लगता है, क्या ये माना जाए कि ज़मीन पर सांसदों की पकड़ को और मज़बूत करने का काम है?
जी देखिए ऋतु, दरअसल बीजेपी अपने सांसदों के जरिए तमाम जो कल्याणकारी योजनाएँ हैं उनका क्या असर जमीनी स्तर तक पहुँचा है उस पर एक फीडबैक भी लेना चाहती है और साथ ही साथ जो बदलाव आए हैं डिजिटल लिटरेसी को लेकर या फिर तमाम सारे बदलाव जो गाँव में आए हैं, किस, किसान हो या गाँव में रहने वाले लोग हैं, उन्हें जान पाएँ और ज़्यादा जागरूक हो पाएँ कि किस तरह से उन्हें किसान सम्मान निधि मिल रही है, किस तरह से तमाम योजनाओं का फ़ायदा मिल रहा है। चूँकि डिजिटल इंडिया बनाने की ओर हम जानते हैं कि तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में गाँव का रहने वाला व्यक्ति उन सब योजनाओं के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान पाए, आसानी से जागरूक हो पाए और अपने अधिकारों को लेकर, इन सबको लेकर जागरूकता एक तरह से अभियान चलाए जाने की ज़रूरत है। और साथ ही साथ सांसदों की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका, जो एक साल जो कार्यक्रम होना है डिजिटल लिटरेसी को लेकर जागरूकता हो या फिर तमाम कल्याणकारी योजनाओं को लेकर हो, आज़ादी के 75 साल पूरे होने के मौके पर जो अमृत महोत्सव के तौर पर जो कार्यक्रम देश भर में एक साल आयोजित होने हैं, उसके लिए पार्टी की तरफ से 15 अगस्त से और अगले साल 15 अगस्त तक का एक तय समय भी रखा गया है कि इस एक साल में तमाम कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा और हर लोकसभा क्षेत्र में सांसद विधानसभा वार दो-दो कार्यकर्ताओं की जोड़ी बनाए और वो कार्यकर्ता 75-75 घंटे 75 गाँव में जाएं। तो एक तरह से बहुत बृहद कार्यक्रम की बात कही गई है और ये कहा गया है कि दरअसल ये जो कार्यक्रम हो इसमें जनता की भागीदारी हो, जन आंदोलन बने और साथ ही साथ लोगों में इस भाव को पैदा किया जाए कि देश की आज़ादी के लिए बहुत लोग शहीद हुए थे, अब देश के लिए कुछ कर, कर गुजरने का एक भाव, देश के लिए कुछ करने का भाव जागृत करने की जरूरत है लोगों में और सांसद इसमें एक लीड भूमिका निभाए। तो निश्चित तौर पर सांसदों को एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी गई है कि बद-, बदलते हुए भारत की ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी ग्रामीण स्तर पर दें और एक फीडबैक भी लें। दो हज़ार सैंतालीस तक जो एक रूपरेखा बननी है, किस तरह के भारत में बेंचमार्क भारत चाहता है, भारत की जनता चाहती है, कौन-कौन सी योजनाओं को लेकर क्या फीडबैक है, उसकी भी जिम्मेदारी एक तरह से देखें सांसदों की अगुवाई में बीजेपी के कार्यकर्ताओं को दी गई है। जी
शैलेंद्र, डिजिटल होते भारत में और खासकर इस कोरोना के समय में डिजिटली, डिजिटल मोड पे बहुत सारी चीजें आई हैं और जिसका, जिसकी सुविधा ग्रामीण स्तर पर भी लोगों को मिली है। क्या आपको लगता है जनप्रतिनिधियों की ऐसे में ये जिम्मेदारी है कि अपने इलाके में डिजिटल लिटरेसी पर ध्यान दे, कि क्या काम किया जाना बाकी है, किस तरह से पंचायतों को डिजिटली इक्विप करने की जरूरत है, क्या इन सब चीजों पर उस तरह से तवज्जो नहीं दी जा रही जिसका कि आह्वान आज प्रधानमंत्री ने किया तमाम सांसदों से?
जी दरअसल ये बताया गया कि बहुत काम हुआ है डिजिटल लिटरेसी को लेकर, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर, और इसको लेकर और जागरूकता फैलाए जाने की ज़रूरत है लोगों के बीच कि कैसे वो आसानी से अपने मोबाइल के जरिए जान सकते हैं कि कितने लोगों को किसान सम्मान निधि की राशि जारी हुई है, कहां-कहां किन योजनाओं पर कितना पैसा खर्च हुआ है, किस तरह से ग्रामीण जनजीवन में बदलाव आ रहा है। तमाम योजनाएं, चाहे पीएम आवास योजना हो, किसान सम्मान निधि हो, या फिर हम जानते हैं मुफ्त राशन देने की जो योजना चल रही है, इस तरह की तमाम योजनाओं की आसानी से जानकारी फ़ोन पर मुहैया होती है और ऐसे में गाँव के लोग ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक बने। एक तरफ जहाँ डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को गवर्नमेंट मजबूत कर रही है, हम जानते हैं कि ऑप्टिकल फाइबर गांव-गांव में बिछाने का जो काम है वो बहुत प्रगति पर है। अब हजारों लाखों गाँव में ये काम हो चुका है और एक टारगेट लेकर सरकार चल रही है। दूर इलाकों में जिस तरह से ऑप्टिकल फाइबर बिछाया गया उसका फायदा हो रहा है कि हम देख रहे हैं टेलीमेडिसिन के जरिए कोरोना काल में देखें कि देखा गया कि हजारों लोगों ने जो उनको दिक्कत हुई वो टेलीमेडिसिन के जरिए मेडिकल सेवाएँ और मेडिकल जो सुझाव है वो डॉक्टरों से उन्हें मुहैया हो पाया दूर दराज के इलाकों में। तो इस तरह की तमाम सुविधाएँ अब गाँव में वो लोग इसको ग्रहण कर पा रहे हैं, चूँकि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर गाँव में मजबूत हो रहा है। तो किस तरह से उसको और विस्तार दिया जाना है, इस पर खास जोर दिए जाने की जरूरत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सांसदों को यह बात कही कि डिजिटल लिटरेसी को लेकर खास तौर पर जो जागरूकता है वो और गाँव में फैलाने जाने की जरूरत है। तो ये एक बहुत बड़ा अभियान है सरकार का और सांसदों की एक जिम्मेदारी है कि जो योजनाएँ जमीनी स्तर पर पहुँच रही हैं उनके बदलाव के बारे में फीडबैक लें और साथ ही साथ उन योजनाओं के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी गाँव के लोगों को दें। तो ये एक संदेश आज और निर्देश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीजेपी संसदीय दल की बैठक में दिया।
बिल जी बिल्कुल शैलेंद्र, सरकार की जी बिल्कुल सरकार की योजनाएँ ऑनलाइन हैं, ट्रांसपेरेंसी पारदर्शिता आई है उनमें। ऐसे में ग्रामीण स्तर पर और देश की जनता को डिजिटली साक्षर साक्षरता बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि वो इन तमाम लाभार्थी अपनी उन जानकारियों को इन प्लेटफॉर्म्स पर जाकर ले सके और अपने आप को मजबूत कर सके। बहुत बहुत शुक्रिया शैलेंद्र पूरी बात के लिए। और आइए बात करते हैं ताजा खबर की। मानसून सत्र के छठे दिन भी विपक्षी दलों द्वारा विभिन्न मुद्दों पर सदन के कामकाज में बाधा पहुंचाई गई। भारी शोर शराबे के कारण राज्यसभा की कार्यवाही कई बार स्थगित की गई। फिलहाल सदन की कार्रवाई दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। सदन में विपक्षी सांसदों की नारेबाजी के बीच उधर सदन में नारेबाजी के बीच लोकसभा की कार्रवाई कई बार बाधित हुई। हंगामे के बीच सदन को कई बार स्थगित करना पड़ा। फिलहाल सदन को दो बजे तक के लिए स्थगित किया गया है। विपक्ष लोकसभा में विपक्ष द्वारा शोर शराबा करने और सदन की कार्रवाई में रुकावट डालने पर केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने विपक्ष को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि विपक्ष के हंगामे के चलते किसानों के मुद्दे संसद में नहीं उठ पा रहे हैं।
गाँव और किसान से संबंधित पंद्रह से अधिक प्रश्न चर्चा में हैं। विपक्षी सदस्य अगर किसानों के बारे में थोड़ा सा भी दर्द रखते हैं, किसानों के प्रति थोड़ी सी भी वफादारी रखते हैं, तो उनको शांति बना के अपने स्थान पर बैठना चाहिए। इन प्रश्नों के माध्यम से अपना विषय रखना चाहिए, सरकार का जवाब सुनना चाहिए। इस प्रकार का हो हल्ला जो हो रहा है, इससे सदन की गरिमा भी नष्ट हो रही है, जनता का भी नुकसान हो रहा है और विपक्षी दलों का किसानों के प्रति जो चरित्र है वो भी दृष्टिगोचर हो रहा है।
और राजेश राज से सदन के कामकाज के बारे में और जानकारी लेते हैं। राजेश, सबसे पहले तो आज जिस तरह से एक बार फिर दोनों सदन बाधित हुए हैं, दो बजे तक स्थगित हैं। कल हमने देखा छह बार राज्यसभा को स्थगित करना पड़ा। लगातार किसानों के मसले को लेकर विपक्षी पार्टियाँ हल्ला कर रही हैं, हंगामा कर रही हैं, लेकिन आखिर क्या वजह है कि बातचीत के लिए तैयार नहीं, सदन में चर्चा के लिए तैयार नहीं, जब सरकार का ये कहना है कि वो किसी भी विषय, किसी भी मुद्दे पर चर्चा के लिए तैयार, गतिरोध है कहां?
देखिए रितु, आज लगातार सातवें दिन अगर मानसून सत्र की बात करें तो लगातार सातवें दिन आज राज्यसभा और लोकसभा की कार्रवाई जो है वो बाधित हुई है। सिर्फ एक दिन अगर हम माइनस करें, जिस दिन कोरोना पर चार पाँच घंटे राज्यसभा में चर्चा हुई, इसके अलावा सदन में कोई ठोस कामकाज जो है वो नहीं हो पाया। हाँ, लोकसभा में कुछ विधेयकों को बिना चर्चा के पारित जरूर करा लिया गया, लेकिन भारी हंगामा जो है वो दोनों सदनों में देखने को मिल रहा है। जो लोकसभा अध्यक्ष हैं ओम बिरला, उन्होंने आज बहुत नाराजगी जताई है और सभापति राज्यसभा वेंकैया नायडू, उन्होंने भी राज्यसभा के भीतर बहुत नाराजगी जताई है और सांसदों से ये साफ तौर पर कहा है कि ये सदन जो है आपकी संपत्ति है, उस जनता की संपत्ति है जिसने आपको चुनकर यहाँ भेजा है और यहाँ इसका समय बर्बाद कर जनता के जो हक हैं उसकी हकमारी आप कर रहे हैं। सभापति वेंकैया नायडू राज्यसभा में बहुत नाराज हुए और उन्होंने सांसदों को हिदायत दी, काफ़ी पीड़ा उन्होंने जताई और वही हाल जो है लोकसभा में भी रहा, जब लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने स्पष्ट तौर पर सांसदों से कहा कि विपक्ष में कहीं ना कहीं होड़ है, कंपटीशन मचा हुआ है कि कैसे वो सदन को बाधित करें, कौन किससे ज़्यादा आगे निकलना चाहता है, इसका कंपटीशन लोग न करें और सदन की कार्रवाई को बाधित न करें। देश का जो वक्त है, कीमती वक्त, वो जाया हो रहा है। रही बात विपक्ष की, तो मुझे लगता है कि विपक्ष के पास किसानों के जो मुद्दे हैं या जासूसी जो प्रकरण है, इसको आगे खींचने के अलावा कोई ठोस बड़ा मुद्दा उनके हाथ नहीं है।
राज, राजेश जी, राजेश, किसानों के मसले पे ही अगर बात करें तो अगर विपक्ष एक रणनीति के तहत संसद के भीतर अगर अपनी रणनीति को अपनाना चाहे और सरकार के सामने रखना चाहे, उस उन कानूनों को लेकर सरकार से जवाब जानना चाहे, तो क्या ये संसद एक एक एक, एक मुफीद जगह नहीं है जहाँ देश भी देखेगा कि विपक्ष किसान किसानों से जुड़े कानून को लेकर विपक्ष क्या कर रहा है, देश की जनता और किसान भी देख सकेंगे।
लिहाजा इन मुद्दों को लेकर वो लगातार हंगामा कर रहे हैं।
फिर ये क्या आपको लगता है कि एकजुटता विपक्ष में किसानों के मसले पर नहीं हो पा रही है?
देखिए, निश्चित तौर पर जब राहुल गांधी ट्रैक्टर पर सवार होकर संसद आने की कोशिश कर रहे थे और गाड़ी पर कोई नंबर नहीं था, नेम प्लेट नहीं था, फिर उन्हें रोक दिया गया, तो यही सवाल जो था वो सत्ता पक्ष के लोगों ने उठाया और कहा कि राहुल गांधी अगर वास्तव में किसानों के हकों की हिमायत करते हैं तो उन्हें किसानों के बीच जाना चाहिए, सदन आने की क्या जरूरत है, सदन आप आइए, चर्चा करिए और किसानों के जो वाजिब मुद्दे हैं उन मुद्दों को उठाइए। और रही बात जिस कानून को विपक्ष काला कानून बता रहा है, उसके प्रावधानों को लेकर सदन के भीतर चर्चा होनी चाहिए। सरकार ने कई बार अपनी प्रतिबद्धता दोहराई है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर से मैंने दो बार इस सत्र में इंटरव्यू किया है, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि सरकार किसानों से वार्ता को तैयार है, बशर्ते कि किसान वाजिब प्रस्ताव लेकर आए, उस प्रस्ताव पर बात करे, हठधर्मिता छोड़े। तो मुझे लगता है कि सत्ता और विपक्ष के बीच किसान के मुद्दे पर कहीं ना कहीं जो विपक्ष के द्वारा जो हठधर्मिता दिखाई जा रही है, उसका सीधा-सीधा नुकसान कहीं ना कहीं देश के किसानों को हो रहा है, देश की आम जनता को हो रहा है, उन भोली भाली जनता को हो रहा है जो चुनकर अपने प्रतिनिधियों को संसद भेजते हैं। हजारों किलोमीटर दूर से जो प्रतिनिधि यहाँ चुनकर आप पहुंचते हैं, वो सात दिनों से सिर्फ हंगामे की जो शक्ल है वो संसद के भीतर देख रहे हैं। किसी भी तरह के सवाल जो हैं वो पूछे नहीं जा रहे हैं। आज भी शून्यकाल चलाने की कोशिश की गई, प्रश्नकाल चलाने की कोशिश की गई, लेकिन तमाम तरह के जो सत्ता पक्ष के प्रयास हैं वो अभी तक विफल हैं।
जी
देखना होगा कि आने वाले दिनों में किस तरीके से सदन के भीतर फ्लोर मैनेजमेंट सत्ता पक्ष कर पाती है या फिर सदन मानसून सत्र जो है वो हंगामे की भेंट चढ़ जाता है, यह देखने वाली बात होगी।
बिल्कुल। राजेश, प्रश्नकाल, शून्यकाल, ये वो समय होता है जब जनप्रतिनिधि प्रतिनिधियों के जरिए वहां की जनता अपने कुछ बड़े सवाल, बड़ी मुश्किलों को रखती है संसद में और उसके जवाब, उसके हल चाहती है। आज राज्यसभा के सभापति ने कहा कि 90 सांसद जनहित के मसले नहीं उठा पाए हैं पिछले सात दिन से। ये एक बड़ी चोट लोकतंत्र को लगती है जो विपक्ष दे रहा है।
देखिए, निश्चित तौर पर आज राज्यसभा में कल भी आ, सुशील कुमार मोदी जो बिहार के एक्स डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, राज्यसभा के सांसद हैं, नीट परीक्षा में जो मेडिकल परीक्षा है उसमें ओबीसी आरक्षण का मुद्दा कल शून्यकाल में उठाना चाह रहे थे, कल हंगामे की भेंट चढ़ गया शून्यकाल, वो नहीं उठा पाए। आज फिर वो मामला लिस्टेड था, सुशील कुमार मोदी उठे, उन्होंने इस बात को रखा, लेकिन हंगामा इतना ज्यादा था कि उनकी बात को सदन में सुना नहीं जा सका। हालांकि उन्होंने क्वेश्चन को रेज करने की कोशिश की। वहीं आरजेडी की तरफ से मनोज झा और बीजेपी की तरफ से हरनाथ सिंह यादव जो राज्यसभा के सांसद हैं उत्तर प्रदेश से, उन्होंने भी ओबीसी आरक्षण का मुद्दा जो है वो नीट परीक्षा का जो मामला है उसको रेज करने की कोशिश की। जनहित से जुड़े हुए और भी बहुत सारे सांसद थे जिनके मुद्दे थे, उन्होंने भी नहीं उठाया।
लोकसभा में क्वेश्चन आवर को चलाने की कोशिश जरूर की गई। 10-15 मिनट तक हंगामे के बीच लोकसभा स्पीकर ने सदन को चलाने की कोशिश की, लेकिन तमाम कोशिशें विफल हुई हैं और विपक्ष के द्वारा जो हठधर्मिता दिखाई जा रही है उसका नतीजा ये रहा है कि सदन की कार्रवाई आज सातवें दिन भी दो बजे तक स्थगित है। अब देखना होगा कि दो बजे के बाद क्या कुछ विपक्ष का स्टैंड निकलकर सामने आता है।
जी।
हालाँकि मल्लिकार्जुन खड़गे जो सभापति विपक्ष के नेता हैं राज्यसभा में, उन्होंने कल भी कहा कि सत्ता पक्ष के लोग हमसे बात नहीं करते हैं, जबकि सत्ता पक्ष के द्वारा लगातार ये कहा जा रहा है कि विपक्ष के साथ रचनात्मक सहयोग की हम उम्मीद करते हैं और रचनात्मक सहयोग के जरिए सदन में कामकाज चलाया जा सकता है, किसानों के जो मुद्दे हैं उनको उठाया जा सकता है और तमाम जो गतिरोध सदन के अंदर है उसको खत्म किया जा सकता है, लेकिन बशर्ते कि विपक्ष अपनी हठधर्मिता छोड़े और सत्ता पक्ष अपना रुख जो है वो लचीला करे। सत्ता पक्ष की तरफ से हालाँकि सर्वदलीय बैठकों में भी आपने देखा कि ओम बिरला चाहे वेंकैया नायडू, तमाम लोगों ने जो बैठकें बुलाई।
जी हाँ बिल्कुल राजेश, सवाल सबसे बड़ा यह है कि विपक्ष और खासकर कांग्रेस जो तमाम मुद्दे, जो सवाल सरकार के खिलाफ उठा रही है संसद के बाहर, आखिर क्या वजह है कि वो संसद के भीतर उस पर चर्चा नहीं चाह रही है?
जी।
चर्चा करने से पहले हंगामा इतना हो जाता है कि दोनों सदन लगातार आज पांचवें, सातवें दिन स्थगित किए गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राजेश इस पूरी जानकारी के लिए। और बात करते हैं कर्नाटक की। कर्नाटक में बीएस येदियुरप्पा के कल मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिए जाने के बाद सभी की नजरें उनके संभावित उत्तराधिकारी पर हैं। भाजपा ने अभी तक नए मुख्यमंत्री के नाम की घोषणा नहीं की है। आज शाम कर्नाटक विधायक दल की बैठक होगी, जिसके लिए पर्यवेक्षक के तौर पर बीजेपी नेता धर्मेंद्र प्रधान और जी किशन रेड्डी बेंगलुरु के लिए रवाना हो गए हैं। जल्द ही नए मुख्यमंत्री के नाम को लेकर फैसला किया जाएगा। तब तक के लिए येदियुरप्पा राज्य के मुख्यमंत्री बने रहेंगे। और इस खबर पर आयशा जुड़ गई हैं हमारे साथ। आयशा, नए मुख्यमंत्री का नाम शाम को विधायक दल की बैठक है, उसके बाद सामने आने की संभावना है, लेकिन पर्यवेक्षकों के लिए, पार्टी के लिए क्या वो चुनौतियाँ हैं जो सामने बड़ी खड़ी दिखाई दे रही हैं जब नए नाम का चुनाव किया जाएगा, और वो कौन से नाम है जो रेस में हैं?
जी देखिए, बीजेपी की यही उम्मीद है कि बहुत ही स्मूथ पावर ट्रांजिशन हो येडियूरप्पा के इस्तीफे के बाद। तो आज विधायक दल बैठक में साफ हो जाएगा कि अगला मुख्यमंत्री कौन है, लेकिन रेस में कई नाम है, क्योंकि बीजेपी ने बीजेपी और खुद बीएस येडियूरप्पा लगातार ये कहते रहे हैं कि बीजेपी में वरिष्ठ नेताओं की या फिर अनुभवी नेताओं की कमी नहीं है। ऐसी सूरत में ऐसे कई नाम हैं जो रेस में हैं और कुछ नाम हैं जो रेस से बाहर भी हो गए हैं। तो फिलहाल देखा जाए तो कर्नाटक के स्पीकर विश्वेश्वर हेगड़े कागेरी जो है वो सबसे आगे चल रहे हैं इस जो अटकलें लगाई जा रही है। उसके बाद एक और नाम है मुरुगेश निरानी जो मंत्री हैं येडियूरप्पा सरकार में, और एक नाम है बसवराज बोम्मई, और दूसरा और सबसे ज्यादा चर्चित नाम था प्रहलाद जोशी का, लेकिन अब ये माना जा रहा है कि प्रहलाद जोशी क्योंकि संसदीय कार्य मंत्री हैं तो जाहिर है वो उन्हें शायद ये जिम्मेदारी नहीं मिलेगी। लेकिन आप जैसे कि जानते हैं कि बीजेपी हमेशा से ऐसे फैसले करने के लिए जानी जाती है जो लोगों को आश्चर्यचकित कर दे। और जैसा कि हमने देखा भी है कि महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस को चुना गया था और फिर उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने। तो ऐसे में हो सकता है कि कोई ऐसा नाम सामने आए जो शायद इस लिस्ट में अभी तक डिस्कस नहीं किया गया हो। लेकिन बीजेपी के सबसे बड़ी चुनौती है कि अब जबकि येडियूरप्पा कर्नाटक में लिंगायत समुदाय से एक मास लीडर माने जाते हैं, तो बीजेपी को अब उन्हीं के अस्तित्व का, उन्हीं के स्टेचर का एक ऐसा मुख्यमंत्री चुनना होगा जो सबको साथ लेकर चले और एक मास अपील के साथ पूरे राज्य को जोड़े। तो ऐसे में बीजेपी अब यही कोशिश में है कि ऐसा मुख्यमंत्री कर्नाटक में नियुक्त हो जो एक मास अपील के साथ कर्नाटक के तमाम लोगों को ही नहीं बल्कि पूरे विधायकों को साथ लेकर चले। और बीजेपी लगातार ये इसके लिए जानी जाती है कि बीजेपी ने हर बार हर वर्ग के लोगों को अलग-अलग मौका दिया है। ये नहीं कि अगर लिंगायत कह रहे हैं कि उनके समुदाय से नेता चुना जाए तो उन्हीं को मौका दिया जाएगा, लेकिन बीजेपी के सामने चुनौती इस बात की है कि दूसरे समुदाय से भी कई वरिष्ठ नेता हैं, अनुभवी हैं, उन्हें एडमिनिस्ट्रेशन का अच्छा अनुभव है। तो ऐसे सूरत में बीजेपी ये, ये जो बहुत ही नाजुक जो इक्वेशंस हैं, जो बैलेंसेस हैं, रीजनल बैलेंस है उत्तर कर्नाटका और साउथ कर्नाटका का, ये तमाम चीजें बीजेपी को ध्यान में रखना होगा।
जी आयशा।
और बीजेपी के जो विधायक हैं शाम को बैठकर इन तमाम नामों पर चर्चा करेंगे और देखना दिलचस्प होगा कि केंद्र की तरफ से क्या संदेश मिलता है बीजेपी के विधायकों को भी, क्योंकि किशन रेड्डी पहुँच रहे हैं और कर्नाटक, कर्नाटक के in charge general secretary Arun Singh पहुँच रहे हैं।
जी
अरुण सिंह ने कुछ ही समय पहले कर्नाटक आए थे जब विधायकों में कुछ विधायकों में कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पैदा हो गई थी।
बिल्कुल आयशा, बीएस येदियुरप्पा की जगह जो भी मुख्यमंत्री लेंगे उनके लिए पार्टी के भीतर और बाहर दोनों जगह चुनौती रहेगी।
तो ये देखना दिलचस्प होगा कि अब बीजेपी किस तरह से आज शाम को इस बैठक में नए नाम का चुनाव करती है।
जी बिल्कुल आयशा, चुनौतियाँ ज्यादा रहेंगी। बीएस येदियुरप्पा की जगह जो नए मुख्यमंत्री बनेंगे, पार्टी तमाम उन चुनौतियों को देखते हुए नए नाम पे मोहर लगाएगी। उम्मीद की जा रही है शाम तक नया नाम सामने आए। बहुत बहुत शुक्रिया अभी तक की जानकारी के लिए।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज श्रीनगर में कश्मीर विश्वविद्यालय के उन्नीसवें वार्षिक दीक्षांत समारोह में भाग लिया। कश्मीर विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में 10 छात्रों को राष्ट्रपति द्वारा स्वर्ण पदक प्रदान किए गए। अपने संबोधन में राष्ट्रपति ने कोरोना काल में भी ऑनलाइन शिक्षा जारी रखने के लिए विश्वविद्यालय की प्रशंसा की। साथ ही राष्ट्रपति ने कश्मीर को देश के लिए आशा की किरण भी बताया।
The coronavirus has impacted all walks of life and education is no exception. Fortunately, technology provided a solution. Schools, colleges and universities across India have continued to provide education in the online mode. After the outbreak last year, the University of Kashmir immediately shifted to online modules and made e-resources available to its students.
और वक्त एक छोटे से ब्रेक का, मिड डे प्राइम में खबरें रहेंगी जारी, देखते रहिए DD News.
देखिए, आपके घर की एक एक दीवार चीख चीख कर कह रही है कि अच्छी सीमेंट क्यों नहीं लगाई। अगर वंडर सीमेंट लगाते तो दीवारें इतनी मजबूत होती कि आपके घर की दीवारों में बिल्कुल दरारें नहीं पड़ती।
वंडर सीमेंट जब भी आए भला कर जाए।
और अब नजर डालते हैं अन्य राष्ट्रीय खबरों पर। महाराष्ट्र में भारी बारिश के कारण हुई भूस्खलन और बाढ़ की घटनाओं के बाद मरने वालों की संख्या बढ़कर एक सौ बानवे हो गई है, जबकि रत्नागिरी, सतारा, ठाणे, सिंधुदुर्ग, कोल्हापुर और पुणे के बाढ़ प्रभावित इलाकों में अब भी 25 लोगों के लापता होने की खबर है। प्रभावित 1028 गांवों से तीन, तीन लाख पचहत्तर हजार एक सौ अठहत्तर लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा चुका है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने प्रशासन को बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बिजली और पानी की आपूर्ति जल्द से जल्द बहाल करने का निर्देश दिया। राज्य भारी बारिश और बाढ़ के कारण बड़े पैमाने पर हुई तबाही से अब धीरे-धीरे उबर रहा है। ठाकरे ने कहा कि प्रभावित क्षेत्रों में साफ सफाई और स्वच्छता बनाए रखी जानी चाहिए ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि बीमारियां न फैलें। इस बीच भूस्खलन प्रभावित तलिए गांव में बचाव अभियान आधिकारिक रूप से समाप्त हो गया है। अब तक तिरपन लोगों को मृत घोषित कर दिया गया है और इकतीस लापता हैं।
और श्यामा हमारे साथ इस खबर पर अपडेट पर जुड़ गई हैं। श्यामा, अभी तक के अपडेट में और खासकर मौसम का भी क्या अपडेट है, राज्य सरकार किस तरह से आपदा प्रबंधन संस्थाओं के साथ मिलकर इस समय राज्य में खासकर वो इलाके और वो शहर जो भीषण कह सकते हैं सिर्फ बाढ़ और भूस्खलन से प्रभावित ही नहीं है बल्कि उसके बाद की जो समस्याएँ होती हैं इस समय उससे जूझ रहे हैं।
जी देखिए रितु, सबसे पहले अगर हम ये बात कर लें कि महाराष्ट्र में जो बाढ़ प्रभावित और भूस्खलन प्रभावित जो क्षेत्र हैं वहाँ पर से ज़्यादातर लोगों को, लगभग सभी लोगों को इवैक्यूएट कर ही लिया गया है। इसके बाद में जो शेल्टर्स बनाए हुए हैं उसमें लोगों को रखा गया है। प्रिकॉशनरी मेडिसिन भी लोगों को दे दी गई हैं, साथ ही इंस्ट्रक्शंस पे या जो फर्स्ट एड लगता है वो लोगों को दिया गया है। खाना पानी सब वहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। जो सेकंड स्टेप बनता है, जब बाढ़ का पानी मोस्ट जगह से रिसीड हो रहा है, बाढ़ का पानी निकल रहा है, तो हम सभी जानते हैं कि वहां पे किस तरीके की गंदगी और गंदगी से किस तरीके की बीमारी वहां फैल सकती है। इसीलिए राज्य सरकार का ये एक निर्देश आया हुआ है सारी एजेंसीज को जो वहां पर लगी हुई थी काम में कि अब क्लीनलीनेस में, अब साफ सफाई के काम में लग जाएं ताकि वहां पर बीमारी ना फैले, बीमारी का एक नया तांडव वहां ना शुरू हो। इसके अलावा हम ये भी देख रहे हैं कि जितनी जो इलाके थे जहां पर बिजली निकल गई थी, पीने के पानी या साफ पानी का सप्लाई बंद हो गया था, रोड्स टूट गई हैं या रोड्स वहां पर भूस्खलन हो गए हैं, वहां पर भी जल्द से जल्द सब सर्विसेज को बहाल कर दी जाए। ये इंस्ट्रक्शन आए हुए हैं स्टेट गवर्नमेंट की ओर से सारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को। ये भी हम जानते हैं कि कई सारे जो हाईवेज थे, नेशनल हाईवेज जैसे पुणे बैंगलोर और अन्य हाईवेज थे, वो पानी के नीचे पूरे डूबे हुए थे या वहां पर भूस्खलन की वजह से रोड्स बंद हो गए थे। अब वो धीरे धीरे ओपन किया जा रहा है और वहां पर जो गांव है जो अफेक्टेड है वहां पर मदद की सामान ज्यादा ज्यादा मात्रा में लाई जा रही है। इसके अलावा कुछ एजेंसीज जो है, जो एनडीआरएफ की टीम्स हैं या कोस्ट गार्ड की टीम्स हैं, अभी भी स्टैंड बाय पे बनी हुई है, रेडीनेस पे बनी हुई है कि अगर कोई ऐसा अनुमान, ऐसा कोई खबर आता है कि और ज्यादा यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशंस की जरूरत है और ज्यादा टीम्स की जरूरत है तो उन्हें डिप्लॉय कर दिया जाएगा। लेकिन ओवरऑल अगर हम बात कर लें तो महाराष्ट्र में जितनी भी बाढ़ अफेक्टेड जो लगी जगहें थी वहां से पानी धीरे धीरे निकल रहा है। सबसे जो बाद की स्थिति थी कोल्हापुर और सांगली का इलाका था ये, जहां पर को, कोल्हापुर में पंचगंगा नदी और सांगली में वारना और कृष्णा नदी के जो लेवल्स थी उसमें बढ़ोतरी हो रही थी और जिसकी वजह से एक खतरा बाढ़ का सामने आ रहा था। वहां से भी लोगों को निकाल लिया गया, इवैक्यूएट कर लिया गया, क्योंकि दो साल पहले ही ये स्थिति लोगों के सामने आई थी कि बहुत बुरी तरीके से बाढ़ प्रभावित हो गया था ये क्षेत्र। अब वहां से भी धीरे धीरे पानी रिसीड हो रहा है, स्तर जो जल का स्तर है ये नदियों में वो कम होता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है। तो सिचुएशन मान सकते हैं कि अब काफी हद तक कंट्रोल में आ गई है, लेकिन बाद की जो यहाँ पर संभावनाएं हैं बीमारी की या अन्य जो मुश्किलें हैं उससे निपटने के लिए राज्य सरकार ने कई सारे निर्देश दिए हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, अलग-अलग विभाग, विभागों को कि लोगों को जल्द से जल्द रिहेबिलिटेट करा जाए। साथ ही हमने ये भी देखा कि कई सारे जो स्टेट मिनिस्टर, राज्य के मंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं या केंद्रीय मंत्री हैं, वो सभी जाके उन्होंने दौरा किया है। और आज महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, वो भी इन बाढ़ प्रभावित जगहों का निरीक्षण कर रहे हैं। इसके बाद में ये पूरा जायजा लिया जाएगा कि कितनों, कितने का नुकसान हुआ है, कितना जो आंकड़ा है वो कितना बनता है, और उसके बाद में जो एक तरीके से मुआवजा है वो रिलीज किया जाएगा लोगों के लिए, लोगों को रिहेबिलिटेट किया जाएगा। आपने तलिए गांव की बात की, वहां पर ऑपरेशन तो बंद हो ही गया है, लेकिन जो लोग उसके नीचे फंसे हुए हैं, दबे हुए हैं, उन्हें नहीं निकाला जा रहा है। और जाहिर सी बात है वहां फिर से वो गांव को बसाया नहीं जाएगा, क्योंकि ये भी एक सामने आई थी बात कि वो काफी ऊंचाई पे बना हुआ था और फिर से ये खतरा बना ही रहेगा। इसीलिए ये बात सामने आई है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत इन सभी गांव वालों को घर बना के दिए जाएंगे वो जगहों पर जो वो लोग चाहते हैं। ओवरऑल महाराष्ट्र की बात कर लें तो स्थिति सुधार, सुधर में सुधार रही है यहाँ पे। आ, मौसम की अनुमान की भी आपने बात की, अभी के लिए फिलहाल ज्यादातर जो राज्य, ज्यादातर जो जिले हैं वहां के लिए कोई चेतावनी नहीं है, लेकिन आने वाले 29 और 30 तारीख के लिए जो ऑलरेडी बाढ़ प्रभावित जो जगह है, जो कोल्हापुर, सांगली, सतारा, पुणे और कोंकण के इलाके, रायगढ़, रत्नागिरी, इन सब के लिए फिर से एक बार ऑरेंज अलर्ट इशू किया गया है आईएमडी की ओर से। तो जरूरत ये होगी कि जो प्रशासन है, एजेंसीज हैं और लोग रहें वो चौकन्ना रहें ताकि फिर से ऐसी स्थिति सामने ना आए। ऋतु।
बहुत बहुत शुक्रिया श्यामा विस्तार से पूरी जानकारी के लिए। और राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में आज सुबह सामान्य से तेज बारिश हुई। लोगों को पिछले कुछ दिनों की उमस और गर्मी से राहत मिली। शहर के कुछ स्थानों पर पानी जमा हो गया। मौसम विभाग के अनुसार आज कई स्थानों पर गरज के साथ भारी बारिश होने का अनुमान है। पोर्नोग्राफी रैकेट मामले में अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा और रायन थोरपे को मुंबई की एक अदालत ने 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेजा है। राज कुंद्रा पर अश्लील फिल्में बनाने और उन्हें ऐप्स पर दिखाने का आरोप है। देश में कोरोना वायरस के दैनिक मामलों में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक देश भर में पिछले 24 घंटों में उनतीस हजार छह सौ नवासी नए मामले दर्ज किए गए। वहीं पिछले 24 घंटों में बयालीस हजार तीन सौ तिरसठ मरीज उपचार करवाकर स्वस्थ हो चुके हैं, जिसके बाद देश में रिकवरी रेट बढ़कर संतानवे दशमलव तीन नौ प्रतिशत हो गया है। सक्रिय मामलों की संख्या कुल संख्या तीन लाख अंठानवे हजार हुई है।
साप्ताहिक पॉजिटिविटी रेट वर्तमान में दो दशमलव तीन तीन प्रतिशत है और दैनिक पॉजिटिविटी रेट एक दशमलव सात तीन प्रतिशत हुआ, जो पाँच पाँच प्रतिशत से कम बना हुआ है। और कोरोना के खिलाफ टीकाकरण अभियान में भारत तेजी से आगे बढ़ रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक देश भर में अब तक चौवालीस करोड़ उन्नीस लाख से अधिक लोग कोविड टीकों की खुराक ले चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में छियासठ लाख से अधिक टीके लगाए गए। देश में कोरोना संक्रमण की जाँच क्षमता में काफी वृद्धि हुई है। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने बताया कि देश भर में 26 जुलाई तक कुल 45 करोड़ इक्यानवे लाख चौसठ हजार एक सौ इक्कीस नमूनों का परीक्षण किया गया, जिनमें 26 जुलाई को सत्रह लाख बीस हजार एक सौ दस नमूनों की जाँच की गई। आज छत्तीसगढ़ विधानसभा में एक अप्रत्याशित दृश्य उस समय देखने को मिला जब सत्ताधारी दल के सदस्य ने ही सदन का बहिष्कार कर दिया। स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंह देव ने भारतीय ने पार्टी विधायक पर हमले की जाँच की मांग करते हुए विधानसभा से वॉकआउट किया। वॉकआउट का कारण पूछने पर उन्होंने कहा, जब तक सरकार पार्टी विधायक बृहस्पति सिंह पर हमले के आरोपों की जाँच का आदेश नहीं देती या बयान जारी नहीं करती, तब तक वो इस प्रतिष्ठित सदन का हिस्सा बनने के योग्य नहीं समझते। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह शंघाई सहयोग संगठन के रक्षा मंत्रियों की बैठक में हिस्सा लेने के लिए आज ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे के लिए रवाना होंगे। वे कल शंघाई सहयोग संगठन के रक्षा मंत्रियों के साथ ताजिकिस्तान के राष्ट्रपति इमोमाली रहमान से मिलेंगे। संगठन के देशों की जनसंख्या तीन अरब से अधिक है। ये संख्या विश्व की कुल आबादी के लगभग 50 प्रतिशत है। इस आबादी, इस बैठक से पहले एससीओ के सदस्य देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों और विदेश मंत्रियों की बैठक पिछले दो महीने में दो बार हो चुकी है, जिसमें रक्षा मंत्रियों की बैठक की तैयारियों की समीक्षा की गई थी। और अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन आज अपने दो दिवसीय दौरे पर भारत आएँगे। अमेरिकी विदेश मंत्री बनने के बाद ब्लिंकन की ये पहली भारत यात्रा है। दौरे के दौरान बुधवार को अमेरिकी विदेश मंत्री ब्लिंकन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, विदेश मंत्री एस जयशंकर और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से मुलाकात करेंगे। विदेश मंत्रालय के अनुसार एंटनी ब्लिंकन के भारत यात्रा उच्च स्तरीय वार्ता जारी रखने, भारत अमेरिका वैश्विक रणनीतिक साझेदारी को मजबूत करने का एक अवसर है।
बयान में कहा गया है कि दोनों देश मजबूत और बहुआयामी भारत अमेरिकी विपक्षीय द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने की संभावनाओं की समीक्षा करेंगे। बयान के मुताबिक बैठक में दोनों पक्षों के बीच कई द्विपक्षीय और क्षेत्रीय मुद्दों पर ध्यान केंद्रित किए जाने की उम्मीद है, जिनमें अफगानिस्तान में तेजी से बदल रही स्थिति, हिंद प्रशांत में संपर्कों को बढ़ावा देना और कोरोना वायरस महामारी से निपटने में सहयोग को बढ़ावा देने के तरीके शामिल हैं। वहीं अमेरिकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा कि इस दौरान साझा क्षेत्रीय सुरक्षा हितों, साझा लोकतांत्रिक मूल्य और जलवायु संकट सहित कई मुद्दों पर चर्चा होगी। भारत रूस संयुक्त सैन्य अभ्यास इंदिरा 2021 का बारहवां संस्करण एक से लेकर 13 अगस्त तक रूस के वोल्गोग्राड में आयोजित किया जाएगा। इस अभ्यास में संयुक्त राष्ट्र के जनादेश के तहत अंतर्राष्ट्रीय आतंकी समूहों के खिलाफ काउंटर टेरर ऑपरेशन की जरूरत को और मजबूती प्रदान करेगा। दोनों देशों के 250 कर्मी अभ्यास का हिस्सा लेंगे। एक मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री बटालियन वाली भारतीय सेना की टुकड़ी ने संयुक्त अभ्यास में भाग लेने के लिए अपने अभ्यास को और बेहतर करने के लिए देश के विभिन्न स्थानों पर कठोर प्रशिक्षण लिया। भारत रूस संयुक्त सैन्य अभ्यास भारतीय और रूसी सेनाओं के बीच आपसी विश्वास और अंतर्क्रियाशीलता को और मजबूत करेगा और दोनों देशों की टुकड़ियों के बीच सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा करने में सक्षम होगा। यह अभ्यास सुरक्षा सहयोग को मजबूत करने में एक और मील का पत्थर साबित होगा और भारत और रूस के बीच लंबे समय से चले आ रहे मित्रता के बंधन को मजबूत करने का काम करेगा। और मिड डे प्राइम में वक्त एक छोटे से ब्रेक का।
अरे अरे मामा जी अब कुछ खा नहीं रहे हैं, कुछ बोल भी नहीं रहे हैं।
आप लोग इतना कुछ बोल रहे हैं कि आपको कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है। देखिए, आपके घर की एक एक दीवार चीख चीख कर कह रही है कि अच्छी सीमेंट क्यों नहीं लगाई। अगर वंडर सीमेंट लगाते तो दीवारें इतनी मजबूत होती कि आपके घर की दीवारों में बिल्कुल दरारें नहीं पड़ती।
वंडर सीमेंट जब भी आए भला कर जाए।
और मिड डे प्राइम में वक्त है अर्थ जगत से जुड़ी खबरों का।
और मेरे सहयोगी अजय मिश्र जुड़ गए हैं इन तमाम खबरों के साथ। जी अजय, क्या खबरें आज?
धन्यवाद, बहुत शुक्रिया। कल जो लोकसभा से खबर आई थी, अच्छी खबर एमएसएमई के लिए, वो खबर थोड़ी सी छूट गई जो हम आपको बता नहीं पाया, और आज उस पर और थोड़ा सा विस्तार पर करते हुए एक छोटी सी बात ये कि एमएसएमईज को पेमेंट को लेकर के जो सरकार है वो काफ़ी गंभीर है। ये बात खुद वित्त मंत्री ने सदन के पटल पर कही और स्पष्ट तौर पर उन्होंने कहा कि वो खुद इस चीज़ की निगरानी कर रहे हैं कि जो एमएसएमईज को पेमेंट जाती है वो जो सरकारी कंपनियां हैं और जो केंद्र सरकार है वो समय पर करे। समय सीमा 45 दिनों की है और उसको मीट किया जा रहा है, लेकिन राज्य सरकारों की तरफ से भी थोड़ी सी पहल की ज़रूरत है, ऐसा उनका कहना था। जीएसटी काउंसिल इसको लेकर के बैठक कर सकती हुई एक महत्वपूर्ण बैठक। लेकिन अभी कारोबार की बात कर लेते हैं। सप्ताह के दूसरे कारोबार दिन यानी मंगलवार को शेयर बाजार की शुरुआत हरे निशान पर हुई। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का प्रमुख इंडेक्स सेंसेक्स एक सौ सैंतालीस अंक यानी शून्य दशमलव दो आठ फीसदी ऊपर करीब तिरपन हजार के स्तर पर खुला। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी बावन अंक की तेजी के साथ पंद्रह हजार आठ सौ छिहत्तर के स्तर पर खुला, लेकिन उसके बाद ये जो तेजी थी वो बाजार ने गंवा दी। इस वक्त बाजार 218 अंक नीचे सेंसेक्स के तौर पर और छप्पन अंक नीचे निफ्टी के तौर पर अपनी गिरावट को दिखा रहा है। अगर मेटल्स को छोड़ दें, मेटल्स को छोड़ दें तो सारे के सारे जो इंडेक्स हैं इस वक्त नेगेटिव कॉनोटेशन के साथ कारोबार करते हुए नजर आ रहे हैं। जहां पर सबसे ज्यादा गिरावट है उसमें doctor Reddy's lab, Cipla, Axis bank, Adani port और सन फार्मा। फार्मा सेक्टर्स में बहुत ज़्यादा गिरावट आ रही है। पिछले दिनों में हमने देखा कि जब से कोविड शुरू हुआ है तब से कई सारी जो फार्मा कंपनीज हैं वो कई गुना तक रिटर्न दे चुकी हैं और अभी भी कई सारे आईपीओज आ रहे हैं जिनको बहुत ज़बरदस्त मुनाफा देखने को मिल रहा है। लेकिन आज डॉक्टर रेड्डीज नौ फीसदी टूटा है, सिप्ला तीन फीसदी से ज़्यादा टूटा है, एक्सिस बैंक, अदानी पोर्ट और सन फार्मा जैसे स्टॉक्स में भी गिरावट का माहौल देखा जा रहा है। उधर Nestle, Tata steel, SBI life insurance, Bajaj Finserv और हिंडाल्को कुछ ऐसी कंपनीज हैं जहां पर एक से लेकर के तीन फीसदी तक का उछाल देखा जा रहा है। महंगाई के मोर्चे पर भी एक सकारात्मक खबर यह है कि केंद्र सरकार ने सोमवार को मसूर दाल के आयात शुल्क को घटा करके शून्य कर दिया। घरेलू आपूर्ति को बढ़ावा देने और बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए सरकार ने मसूर दाल पर एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस को भी आधा घटा करके 10 परसेंट कर दिया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने राज्यसभा में इस संबंध में एक अधिसूचना को प्रस्तुत किया। अमेरिका को छोड़कर के दूसरे जो देशों से उत्पादित और आयात की गई जो मसूर दाल है उस पर बेसिक कस्टम ड्यूटी को दस फीसदी से घटाकर शून्य कर दिया गया है। अमेरिका में जो दाल वहां से जो इंपोर्ट की जाती है वो बेसिक ड्यूटी तीस परसेंट है, उसको घटा करके बीस परसेंट कर दिया गया है। तो ये एक राहत की खबर। लेकिन अगर खुदरा मूल्य देखें तो बीते कुछ दिनों में मसूर की दाल सौ रुपये की कीमत पर बिक रही है। इससे पहले एक अप्रैल को ये जो दाम थे सत्तर रुपये के करीब थे, यानी वहां पर तीस रुपये की बढ़ोतरी देखने को मिली थी। अब उम्मीद ये की जा रही है कि हो सकता है इस पहल के बाद जो आयात हो उसके बाद दालों के दाम में थोड़ी सी गिरावट देखें।
व्यापार प्राइम के आज के इस अंक में सिर्फ इतना ही। वापस चलते हैं ऋतु जी के पास बाकी खबरों के लिए।
शुक्रिया अजय तमाम खबरों के लिए।
धन्यवाद।
और आइए अब बात उन खबरों की जो दुनिया भर में सुर्खियों में छाई हैं। भगौड़े भारतीय कारोबारी विजय माल्या को लंदन हाईकोर्ट ने कल दिवालिया घोषित कर दिया। इस फैसले के बाद भारतीय बैंक विजय माल्या की दुनिया भर की संपत्तियों पर आसानी से कब्जा कर सकेंगे। मुख्य दिवाला और कंपनी कोर्ट के जज माइकल ब्रिग्स ने हाईकोर्ट के चांसरी डिवीजन में वर्चुअल सुनवाई करते हुए विजय माल्या को दिवालिया घोषित किया। अदालत ने माल्या को अपील करने या दिवालिया घोषित करने के आदेश पर स्थगन देने से भी इनकार कर दिया। बैंकों के कंसोर्टियम का माल्या पर मूलधन और ब्याज समेत 9000 करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज है। याचिकाकर्ताओं में भारतीय स्टेट बैंक की अगुवाई वाला तेरह भारतीय बैंकों का कंसोर्टियम है। अदालत के इस फैसले को भारतीय बैंकों की बड़ी जीत के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि इसके बाद विजय माल्या की किंगफिशर एयरलाइंस का कर्ज वसूलने के लिए भारतीय बैंक उसकी संपत्तियाँ जब्त कर सकेंगे। ब्रिटेन भाग निकला विजय माल्या अभी जमानत पर है और उसके खिलाफ भारतीय एजेंसियाँ बैंक धोखाधड़ी और धन शोधन के मामलों की जाँच कर रही हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और इराक के प्रधानमंत्री मुस्तफ़ा अल कदीमी ने संयुक्त बयान जारी करते हुए कहा कि अमेरिका इस साल के अंत तक इराक में अपने युद्ध मिशन को समाप्त कर देगा। राष्ट्रपति बाइडेन ने कहा कि अमेरिकी सेना इराकी बलों को आईएसआईएस के खिलाफ प्रशिक्षण और सहायता देने, देना जारी रखेगी। इराक से अमेरिकी सेना की भूमिका को समाप्त करने की घोषणा ऐसे वक्त पर हुई है जब इराक में 10 अक्टूबर को चुनाव होने हैं, जिसके कुछ महीने ही बचे हैं। लेकिन अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने इराक में लोकतंत्र को मजबूत करने पर अपनी प्रतिबद्धता जताई है। इराक के प्रधानमंत्री मुस्तफ़ा अल काजिमी ने अमेरिकी यात्रा पर रवाना होने से पहले ही साफ किया था कि अब वक्त आ गया है कि अमेरिका अपना लड़ाकू मिशन खत्म करे। इराक में पिछले साल के अंत से अमेरिकी सैनिकों की संख्या करीब 2500 है। और आइए अब देखते हैं खेल जगत से जुड़ी खबरें। और खेल की खबरों के साथ साथ ही साथ ओलंपिक के अपडेट के साथ तेजिंदर हमारे साथ जुड़ गए हैं। जी तेजिंदर, क्या अपडेट?
जी हाँ, बिल्कुल रितु, कुछ अपडेट्स जो आज के हैं वो हम अपने दर्शकों को बता देते हैं और सबसे पहले बात करते हैं बॉक्सिंग की। भारतीय मुक्केबाज लवलीना बोरगोहन ने वेल्टरवेट वर्ग में जर्मनी की मुक्केबाज नादिनी अपटेस को हराकर क्वार्टर फाइनल में प्रवेश कर लिया है। लवलीना ने यह मुकाबला तीन दो से अपने नाम किया। अगर वो क्वार्टर फाइनल मुकाबला, जो कि उनका अगला मुकाबला होगा, अगर उसे वो जीत लेती हैं तो एक पदक मुक्केबाजी में वो पक्का कर लेगी, क्योंकि सेमीफाइनल में पहुँचने वाले सभी खिलाड़ी पदक के दावेदार हो जाते हैं। और ओलंपिक्स में भारतीय हॉकी टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए स्पेन को तीन शून्य से हरा दिया है। भारतीय टीम ने शुरू से ही मुकाबले में अपनी पकड़ बना ली। पहले क्वार्टर के खत्म होने से पहले भारत के सिमरनजीत सिंह ने फील्ड गोल करके टीम को एक शून्य से आगे कर दिया। इसके कुछ देर बाद ही रुपिंदर पाल सिंह ने पेनल्टी स्ट्रोक पर गोल कर भारत को दो शून्य से आगे कर दिया। भारतीय टीम ने दो गोल की अपनी इस बढ़त को मैच के अधिकांश समय तक बरकरार रखा। अंतिम क्वार्टर में रुपिंदर पाल सिंह ने अपना दूसरा और टीम का तीसरा गोल कर भारत की तीन शून्य से जीत तय कर दी। ग्रुप ए में भारत की ये तीन मैचों में दूसरी जीत है। इस जीत के साथ ही भारत की क्वार्टर फाइनल में पहुँचने की संभावना मजबूत हो गई है। और टोक्यो ओलंपिक्स में बैडमिंटन में पुरुष युगल ग्रुप स्टेज में भारत के सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने अंतिम ग्रुप मुकाबला जीतने में सफलता पाई। भारतीय जोड़ी ने ब्रिटेन की बेन लेन और सीन वेंडी की जोड़ी को 21-17, 21-19 से अपने नाम किया। हालाँकि इस जीत के बावजूद भारतीय जोड़ी अपने ग्रुप में तीसरे स्थान पर रही, जिसके कारण वो क्वार्टर फाइनल में पहुँचने में सफल नहीं हो पाई। और 10 मीटर एयर पिस्टल के मिश्रित युगल में भारत को निराशा हाथ लगी। दिव्यांश पंवार और एलावेनिल की जोड़ी ने क्वालिफिकेशन के पहले राउंड में 626.5 का स्कोर कर बारहवां स्थान हासिल किया, जबकि दीपक कुमार और अंजुम मॉडगिल की जोड़ी ने क्वालिफिकेशन के पहले राउंड में 623.8 के स्कोर के साथ आठवां अठारहवां स्थान हासिल किया। और टोक्यो ओलंपिक्स में आज मनु भाकर और सौरभ चौधरी की जोड़ी 10 मीटर मिश्रित युगल इवेंट में फाइनल राउंड में बाहर हो गई। क्वालिफिकेशन राउंड वन में बेहतरीन प्रदर्शन के करने के बाद क्वालिफिकेशन राउंड टू में 380 अंक के साथ दोनों निशानेबाजों ने सातवां स्थान हासिल किया। इस तरह वो मेडल जीतने से चूक गए। और टेबल टेनिस में भारत के शरत कमल को तीसरे दौर में हार का सामना करना पड़ा। मैच के दौरान चीन के मालोंग को शरत ने कड़ी चुनौती दी, लेकिन बाद में मालोंग ने अपने अनुभव और जोरदार खेल के जरिए शरत कमल को चार एक से हराने में सफलता पाई। इस हार के बाद शरत कमल टोक्यो ओलंपिक्स से बाहर हो गए हैं। और टोक्यो ओलंपिक्स में देश के लिए रजत पदक जीतने वाली वेटलिफ्टर मीराबाई चानू अपने प्रदर्शन से पूरी तरह संतुष्ट हैं। हमारे संवाददाता मुकेश शुक्ला से खास बातचीत में चानू ने अपना पदक देशवासियों के नाम करते हुए कहा कि सरकार का सहयोग नहीं मिलता तो उनका सपना कभी पूरा नहीं होता।
हमारे साथ इस समय सिल्वर मेडलिस्ट टोक्यो ओलंपिक की मीराबाई चानू हैं। मीरा, बहुत बड़ा पल आपके लिए, बहुत ही सेक्रीफाइस किया आपने, बताया कि कितने टाइम से आप घर भी नहीं गए, फैमिली से नहीं मिले, उसके बाद ये मेडल किस तरह का सेटिस्फेक्शन देता है, कितनी खुशी आ रही है?
आ, मैं पूरा पाँच साल हुए मैंने ये ओलंपिक मेडल लेने के लिए। मैं पाँच साल में से ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज शायद मैं घर गई होंगी पाँच साल के में से। तो मैंने पूरा सेक्रीफाइस किया था क्योंकि मुझे ओलंपिक में मेडल जीतना था। पूरा पाँच साल मैंने फोकस किया था ट्रेनिंग में, क्योंकि ये सब आ, मेरा फैमिली की, मेरा मेरा विजय सर की सपना थी और पूरा इंडिया की मुझे मेरे ऊपर होप किया था, रखा था। तो उसको मैंने प्रूफ करना था कि मैं मेडल एक ओलंपिक में मेडल भारत के लिए जीतना है करके।
अब लगा कि एक नए एरा की शुरुआत होगी, बहुत सारे लोग आएंगे, आपको फॉलो करेंगे। कर्णम मल्लेश्वरी के बाद आप आए, इसके बाद और लोग आएंगे।
सबने देख लिया होगा कि वेट लिफ्टिंग में पहले बहुत कम लोग आते हैं, खास लड़कियां तो बहुत कम होते हैं। तो मैं यही बोलना चाहती हूँ कि खास लड़कियां लोग ज़्यादा से ज़्यादा वेट लिफ्टिंग में आके और वेट लिफ्टिंग के नाम और भारत के नाम को और ऊपर करने में हम साथ मिलके हम ट्रेनिंग करके मेहनत करते हैं।
गवर्नमेंट का कितना सपोर्ट रहा और किस तरह से आपको उन्होंने जो लास्ट टाइम पे हेल्प किया आप जब अमेरिका गए?
गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ही सपोर्ट मिली टॉप से। मुझे लास्ट मोमेंट अभी मैं सेकेंड फर्स्ट में मुझे यूएसए के लिए भेजी थी। एक दिन में सब कुछ टिकट वो सब कुछ तैयारी करके उन्होंने भेजा था कि मुझे ट्रेनिंग यूएसए में करनी थी। मेरा इंजरी की वजह से मुझे यूएसए में ट्रेनिंग करने के लिए मैंने रिक्वेस्ट किया, तो एक दिन में सब कुछ करके उन्होंने भेजा था। तो जल्दी मेरा पेन सब कुछ रिकवरी होके आज मैंने रियो में और टोक्यो में मेडल जीते हैं।
टॉप्स का फ़ायदा हुआ, टॉप स्कीम से जो फैसिलिटी मिल रही
जी, बहुत ही फ़ायदा है, बहुत ही सपोर्ट, बहुत उन्होंने बहुत सपोर्ट दिया है, काफ़ी सपोर्ट रहा टॉप्स ने।
है। देश के प्रधानमंत्री को कैसे देखते हैं, जितना आकर के सबसे इंटरेक्शन करते हैं, मिलते हैं, आज आपसे स्पोर्ट्स मिनिस्टर मिले, आने वाले टाइम में वो भी मिलेंगे, तो कितना उनका रोल देखते हैं अपनी लाइफ में?
मेरा कंपटीशन ख़त्म हुआ था तभी प्रधानमंत्री जी का कॉल आई थी, मुझे बधाई दिया था, तो वो मुझे बहुत ही अच्छा फील हुआ। मुझे सबसे अच्छा मोमेंट थी मेरे लिए कि सर ने मुझे डायरेक्टली करके कॉल करके मुझे धन्यवाद दिया था, तो बहुत ही अच्छा बड़ा मोमेंट है मेरे लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थी मीराबाई चानू जो बता रही थी कि कितना बड़ा मोटिवेशन था, देश के प्रधानमंत्री ने इनको जीतने के बाद बधाई दी, तमाम देशवासियों ने बधाई दी और ये जीत का सिलसिला इसी तरह से आगे भी चलता रहेगा। कैमरामैन राकेश के साथ मुकेश शुक्ला, DD News Delhi.
और ओलंपिक्स की इन खबरों के बाद बात करते हैं क्रिकेट की। भारत और श्रीलंका के बीच तीन टी मैचों की सीरीज का दूसरा मुकाबला आज कोलंबो में खेला जाएगा। भारतीय टीम इस मुकाबले को जीतकर तीन मैचों की सीरीज अपने नाम करने के इरादे से उतरेगी। भारत ने पहले टी मैच में श्रीलंका को 38 रन से हराने में सफलता पाई थी। पृथ्वी शॉ और सूर्यकुमार यादव टेस्ट सीरीज के लिए इंग्लैंड दौरे पर जाएँगे। इस लिहाज से इन दोनों खिलाड़ियों को आराम दिया जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो टीम में बदलाव हो सकते हैं। हालाँकि उम्मीद है कि ये दोनों कम से कम आज के मुकाबले में खेलेंगे। अंतिम मैच में इन दोनों खिलाड़ियों को आराम मिल सकता है। वहीं दूसरे टी में मनीष पांडे की जगह देवदत्त पडिक्कल और ऋतुराज गायकवाड़ को तरजीह दी जा सकती है। तो ये थी खेल की खबरें। अन्य खबरों के लिए एक बार फिर से चलते हैं रितु के पास।
तमाम खबरों के लिए। और आइए अब बारी हमारे अगले सेगमेंट लाइफ प्राइम की। टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली भारतीय महिला वेटलिफ्टर मीराबाई चानू देश भर के लोगों के लिए प्रेरणा बन चुकी हैं। हर कोई अपने तरीके से मीराबाई चानू की कामयाबी का जश्न मना रहा है। इस बीच सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। दरअसल इस वीडियो में एक बच्ची मीराबाई चानू की तरह वेट लिफ्टिंग करती नजर आ रही है। बच्ची अपने हाथों में व्हाइट पाउडर लगाती है, जैसा कि वीडियो में चानू कर रही हैं। खुद मीराबाई चानू ने वीडियो को रीट्वीट करते हुए प्यार भरा कमेंट किया है, so cute, just love this. बच्ची के छोटे-छोटे हाथों से वेट लिफ्ट करना और चानू के जैसे नकल करना सबको बहुत पसंद आ रहा है। जी हाँ, मीराबाई चानू ने हर देशवासी को प्रेरित किया है, उसमें ये बच्ची भी शामिल है। बात करते हैं एक दूसरे बदलते भारत की तस्वीर की। ओडिशा में पूरी नल, पूरी नल से सीधे पीने का स्वच्छ पानी उपलब्ध कराने की योजना लागू करने वाला देश का पहला शहर बन गया है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने कल परियोजना का उद्घाटन करते हुए ये घोषणा की। उन्होंने कहा कि अब पूरी सीधे नल से पेयजल की व्यवस्था वाले लंदन, न्यूयॉर्क और सिंगापुर जैसे वैश्विक शहरों में शामिल हो गया है। इस परियोजना से पुरी के ढाई लाख निवासियों और हर साल पावन नगरी की यात्रा करने वाले लगभग दो करोड़ पर्यटकों को लाभ होगा। इस योजना से लोगों को पानी जमा कर रखने या उपयोग से पहले इसे फिल्टर करने की परेशानियों से मुक्ति मिलेगी।
और मिड डे प्राइम में आज बस इतना ही। DD News पे खबरें जारी रहेंगी। नमस्कार।